gariyaband में किडनी पीड़ितों के गांव कहे जाने वाले सुपेबेड़ा के दर्द से अब कोई अनजान नहीं है। पिछले 17 सालों में यहां 130 से ज्यादा किडनी रोगियों की मौत हो गई। 2 दर्जन लोग अब भी बीमार हैं। राहत एवं बचाव के सरकारी दावे के बीच विधवा हो चुकी माताएं भी हैं, जो अब बीमार से नहीं व्यवस्था से जूझ रहे। देवभोग के मनरेगा दफ्तर में फाइलों को संजो रहे ये है वेदही और लक्ष्मीबाई। दोनों उसी सुपेबेड़ा ग्राम के हैं जहां किडनी के रोग काल बनकर आया। दोनों के पति शिक्षक थे, लेकिन किडनी रोग से लक्ष्मी सोनवाली के पति छितीराम की मौत 2014 में तो वेदही क्षेत्रपाल के पति प्रदीप की मौत 2017 में हो गई। बीमार से ग्रसित पति को जमीन जेवर तक बेचना पड़ा। हाउस लोन निकालकर इलाज में खर्च किए पर जान नहीं बचा पाए। दोनों की 3-3 संतान है। गुजर बसर एवं बच्चों की परवरिश की जिम्मेदारी भी इन्हीं पर है। 2019 में राज्यपाल के दौरा के बाद इन्हें कलेक्टर दर पर प्रतिमाह 10,000 पगार पर नौकरी मिल गई, लेकिन ये रुपए महंगाई के जमाने में गुजर बसर के लिए नाकाफी है। इन्हें आज भी बच्चों के बेहतर भविष्य के लिए मदद की आस है।
कर रहे हैं आप लोग?
बहुत मुश्किल है हम लोग का ज़िंदगी गुजार पाना। जैसे तैसे तो नरेगा में आ रहे हैं और कुछ पैसा उसी से मिल रहा है तो उसी से गुजारा कर रहे हैं, लेकिन उस पैसे से भी हम अपने बच्चे को पालन पोषण करने में बहुत कमजोरी महसूस करते हैं, क्योंकि उनका पढ़ाई लिखाई अभी उनके आगे का ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाता है।
क्या मांग करना चाहते हैं सरकार से?
हमारी सरकार से यही मांग है कि हमारे बच्चों को कम से कम अनुकंपा का छोटा मोटा चपरासी का भी नौकरी दे दे और हम लोग को पेंशन, हमारा पेंशन दे दे।
किडनी के बीमारी से मुखिया के गुजर जाने के बाद गांव में और भी 80 से ज्यादा ऐसी बेवा है जो परिवार चलाने बिना किसी सरकारी मदद के संघर्ष कर रही है। सिलाई मशीन पर बैठकर धागा पिरोती ये महिला है प्रेम शीला। पति प्रीतम आडील के अलावा परिवार के सास ससुर की मौत 7 साल पहले एक एक करके बीमारी से हुई। छोटी ननद एवं 2 बच्चे के भरण पोषण का जिम्मा अब प्रेम शीला के कंधे पर है। घर की हालात बता रही कि सिलाई मशीन के भरोसे किसी तरह भोजन भर का इंतजाम कर पा रही है।
3 साल तक बीमारी थी। 2018 में मेरा पति खत्म हो गया और उस साल से मैं मशीन का काम करती हूँ। वहीं पे 3 बाल बच्चा को पालन पोषण करती हूँ।
गुजारा हो जाता है?
नहीं होता है, होने से कि नहीं होने से किसको बताऊँ।
कैसे करके काटते हैं?
ऐसे जो भी होता है सरकार चावल देती है, उसी में भी थोड़ा सा मेंटेन हो जाती है।
बाकी और खर्चे जो हैं बाल बच्चे के शौक को?
ऐसे तो कुछ नहीं है, अभी वो मशीन काम ही एक करती हूँ और कोई काम नहीं है। घर का मुखिया बस एक ही थी,
वो चले गए।
वो चली गई।
क्या चाहते हैं आप? कोई
अभी कुछ नहीं चाहती हूँ, सरकार की तरफ से कोई भी काम होने से परिवार को पालन पोषण तो कर पाऊंगी, ऐसे
बस ये अपेक्षा है।
यही अपेक्षा है।
क्या नाम लिखती हैं?
प्रेमशिला।
गांव की गोमती बाई हो या रीना आडील, यशोदा हो या हेमबाई, सभी मजदूरी के भरोसे परिवार चला रहे हैं। सरकार के निर्देश के बावजूद जिला पंचायत ने केवल महिला समूह का गठन कर अपनी जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ लिया। पिछले 6 साल से 6 सिलाई मशीन देकर सारे महिलाओं के दर्द निवारण का दावा करने वाले जिला पंचायत के अफसर कैमरे के सामने नहीं आ रहे। इधर स्वास्थ्य विभाग के अफसर अपनी जिम्मेदारी निभाने की बात कह रही है।
सबसे पहला तो पानी में वो कह रहे हैं कि हैवी मेटल्स है, तो गवर्नमेंट पीएचई डिपार्टमेंट उसका जो भी निराकरण करने का सोच रहा है। सेकेंड रीजन है वो एक कच्ची शराब आती है काला घोड़ा करके, जो उड़ीसा से आती है, 20 रुपीज का पैकेट होता है, कॉन्सेंट्रेटेड होती है। One of the reason for kidney damages alcohol also. दूसरा कि वहां पे पेशेंट्स को diclofenac injection, they are habitual, like अगर इंजेक्शन मतलब दर्द हो रहा है तो they want injection, that too दर्द का इंजेक्शन। तो अगर अनरजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स भी होंगे जो बोल्डली ये इंजेक्शंस लगा रहे हैं, some people are using steroids also there, तो ये एक कारण हो सकता है नेफ्रोटॉक्सिसिटी का।
क्या इसके लिए पहल कुछ की जाएगी?
हेल्थ डिपार्टमेंट सपोर्टिव सिस्टम दे सकता है सुपेबेड़ा को कि दवाई दे दे रहा है, प्रोटीन पाउडर्स दे देता है, दर्द के वो दवाई नहीं खा सकते तो हम स्प्रे दे देते हैं। जितना अच्छा बेहतर इलाज हम प्रोवाइड करा सकते हैं हम करा सकते हैं, बाकी तो शासन स्तर पे होगा।
आर्थिक सहायता के लिए शासन स्तर पर बताएंगे, इनकी मांगे अवगत कराएंगे।
हाँ।
gariyaband से जयविलास शर्मा की रिपोर्ट। बस देखते रहिए CG vision TV.